आज के वीडियो में हम लोग यूनेस्को के बारे में पूरी जानकारी करेंगे। यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी, यूनेस्को भारत, यूनेस्को का भारत कब सदस्य बना था, यूनेस्को का वर्तमान अध्यक्ष कौन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है और इससे संबंधित अन्य महत्वपूर्ण और चीज़ें भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यूनेस्को के बारे में जानकारी, यूनेस्को की वीडियो। You, UNESCO का पहले तो फुल फॉर्म देख लेते हैं कि यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है। तो यूनेस्को का पूरा नाम होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, यानी कि संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन। यह बहुत सारे देशों का मिला-जुला एक संगठन है जो कि हमारी कलाओं को, हमारी संस्कृति और सिर्फ एक देश नहीं पूरे विश्व के कला संस्कृति को संजो कर रखना और मानवता के कल्याण को ध्यान में रखते हुए कार्य करना इस संगठन का उद्देश्य है। इस संगठन की स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुआ था और इस संगठन का उद्देश्य शिक्षा, संस्कृति के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में शांति एवं सुरक्षा की स्थापना करना है। यानी अंतर्राष्ट्रीय पूरे विश्व के में शांति और सुरक्षा की स्थापना करना इस संगठन का उद्देश्य है। इसमें कुल एक सौ पंचानवे सदस्य देश हैं, जबकि 10 एसोसिएट सदस्य भी हैं। भारत जो है इस संगठन का 1946 ईस्वी से इसका सदस्य बना है। ठीक है, 1946 ईस्वी में भारत इस संगठन का सदस्य बना है। इस संगठन का जो मुख्यालय है वो पेरिस में है और दुनिया भर में इसके 50 से ज़्यादा फील्ड ऑफिस भी हैं। अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस के रूप में मनाया जाता है क्या 16 नवंबर को। जिस समय, जिस दिन इसकी स्थापना हुई थी उसी समय को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस के रूप में किसे मनाया जाता है। तो यूनेस्को की जिस दिन स्थापना हुई थी उसी स्थापना के दिवस को अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस के रूप में मनाया जाता है।
यूनेस्को के पांच मुख्य थीम हैं और वह शिक्षा, प्राकृतिक विज्ञान, सामाजिक और मानव विज्ञान, संस्कृति और सूचना तथा संचार के जरिए पूरी दुनिया में ये कार्य करना है, करता है। अब तक भारत के 40 जो धरोहर हैं, महत्वपूर्ण धरोहर, उन्हें यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल घोषित किया है। सर्वप्रथम भारत में सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भारत के चार महत्वपूर्ण स्थल जो हैं विश्व विरासत स्थल घोषित हुए और जिसमें उत्तर प्रदेश राज्य के दो महत्वपूर्ण स्थल थे, एक तो था ताजमहल और दूसरे आगरा का जो लाल किला है, ठीक है, जिसे अकबर ने बनवाया था, वो दोनों स्थल और साथ ही साथ महाराष्ट्र के दो महत्वपूर्ण विश्व विरासत स्थल अजंता और एलोरा जो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में विश्व विरासत स्थल घोषित हुआ। तो सबसे पहले की अगर बात करेगा तो चार महत्वपूर्ण हैं, एक तो है ताजमहल, उसके अलावा आगरे का लाल किला, इसके अलावा अजंता और एलोरा जैसे महत्वपूर्ण गुफाएं सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में विश्व विरासत स्थल घोषित हुए। इसके अलावा बात करेंगे कि कब कब किसकी स्थापना हुई, तो सन उन्नीस सौ, इसके अलावा अगर बात करेंगे तो सन उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को कोणार्क का सूर्य मंदिर जो उड़ीसा का है और महाबलीपुरम के जो स्मारक हैं, ठीक है, जो तमिलनाडु के हैं, ये उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को विश्व विरासत स्थल घोषित हुए। इसके अलावा बात करेंगे तो उन्नीस सौ छियासी में छियासी में चार महत्वपूर्ण स्थल, जिसमें पुराने गोवा के चर्च और मठ, मुगल सिटी जो फतेहपुर सीकरी की है, और हम्पी के स्मारक समूह जो कर्नाटक के हैं, और खजुराहो के मंदिर, ये चारों कब हुए? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। उन्नीस सौ सत्तासी में भी चार महत्वपूर्ण स्थल विश्व विरासत स्थल घोषित हुए। एलिफेंटा की गुफाएं हुए, पट्टडकल स्मारक हुए, सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान उद्यान हुआ, बृहदेश्वर मंदिर हुआ, तंजौर का जो बृहदेश्वर मंदिर है वो हुआ। इसके अलावा उन्नीस सौ नवासी में सांची का जो बौद्ध स्मारक है, बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है, वो हुआ था उन्नीस सौ नवासी में। उन्नीस सौ तिरानवे में हुमायूं का मकबरा, 2002 में महाबोधि मंदिर, 2003 में भीमबेटका की गुफाएं, 2004 में गंगई कोड चोलपुरम के मंदिर जो तमिलनाडु में है, इसके अलावा एरावतेश्वर मंदिर जो तमिलनाडु में है, ये दोनों 2004 में। इसके अलावा दिल्ली का जो लाल किला है वो 2007 में हुआ था। आगरे का लाल किला उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। दिल्ली का जो लाल किला है 2007 में हुआ था। 2010 ईस्वी में जयपुर का जो जंतर मंतर है वो हुआ था। 2014 में गुजरात का रानी की वाव एक बावड़ी है वो हुआ था विश्व विरासत स्थल घोषित। और 2021 में रामप्पा मंदिर और धौलावीरा, रामप्पा मंदिर तेलंगाना में है और धौलावीरा जो गुजरात में है। तो ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण स्थल जो जो है यूनेस्को ने भारत के स्थलों को विश्व विरासत स्थल घोषित किया है और उसकी देख रेख करना, उसकी आ, हर तरीके से उसकी सुरक्षा करना यूनेस्को ने अपनी ज़िम्मेदारी में ले लिया है। तो ये सब स्मारक विश्व विरासत स्थल हैं, विश्व के सामने अपने ये प्रतिनिधित्व करते हैं भारत का। तो अब तक भारत के कुल 40 स्थलों को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया जा चुका है, जिसमें से हमने बहुत सारी महत्वपूर्ण चीज़ों को देख लिया है। तो इस वीडियो में इतना ही, और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं जो इसके बारे में बताया जा सकता है, पर छोटा वीडियो ज़्यादा अच्छा रहता है।